डियर फ्रेंड्स, अगर से इस प्रकार आज हम वी ग्राफ्ट बड़े पेड़ों के इस पे करने जा रहे हैं। अगर से आपके पास में कोई ऐसा बेकार का पौधा हो जिसकी वेराइटी बेकार है, तो ऐसे पौधों को आपको जनवरी महीने में कटिंग कर देने की है, जितने हाइट से आपको कलमें चाहिए। और उसके बाद में जो ब्रांचेस आएगी तो आपको अगर से ग्राउंड लेवल से कट करना है, ग्राउंड लेवल से आपके सुविधा अनुसार अगर से उसके नीचे से आपको जाना आना है तो आप चार फीट पाँच फीट ऊपर से कटिंग कर दीजिएगा जनवरी में, ताकि उसकी ब्रांचेस कलम करने के उपयोग में अक्टूबर महीने तक आ सकती है, क्योंकि कलम करने का सीजन जून का लास्ट वीक और उसके बाद में जून के लास्ट वीक से अक्टूबर महीने तक सक्सेसफुल रेट बहुत अच्छा रहता है। और इसे 25 से 30 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चाहिए और जनरली यहाँ रेनी सीजन में ही किया जाता है मित्रों, क्योंकि मॉइस्चर रहता है एयर में, इस वजह से सायन का जो है सक्सेस रेट, जर्मिनेशन जो है, बड प्रोडक्शन बहुत अच्छा रहता है। तो देखिएगा, अगर इस प्रकार आपके पास में तीन फीट चार फीट गोलाई के भी पौधे हैं तो आप इसे कट कर लीजिएगा जनवरी महीने में, और उसके बाद में जो ब्रांचेस आएगी, जब तो 20-25 भी ब्रांचेस आई तो आप 25 प्रकार के यानी mango scion फिट कर सकते 25 क्वालिटी के। तो अब यहाँ फिट करने के बाद में जब सायन सिलेक्शन के बाद में आप लाते हैं और फिट करते हैं तो 25 30 40 भी वैरायटी आप 25 30 डगालों पे बांध, जितनी ब्रांचेस निकलेगी मित्रों उतने ब्रांचेस पे आप विविध प्रकार की आम की वेराइटी आप फिट कर सकते हैं। अब इसका प्रोडक्शन कब होगा, यह महत्व का है। तो मित्रों आ, इसको फिट करने के बाद लगभग तीन साल के बाद में कम से कम, उसके पहले मोहर भी आ गया, फ्लावरिंग भी आ गई समझो, तो ब्लॉजमिंग जिसे कहते हैं उसे रखने का नहीं और फ्रूटिंग भी रखने का नहीं, लगभग दो दो साल तो रखने का नहीं। अगर आ भी गया तो हमें जिज्ञासावश हम उसे फ्रूटिंग रख देते हैं, तो इससे नुकसान ही होने का चांसेस रहता है कि वेट से ब्रांचेस जो, तो आपका जो बडिंग का जो सायन का grafting का जो ब्रांच है सायन का जो ग्रोथ लिया है वह टूटने का चांसेस रहता है, या तो बंदर वंदर भी कूद सकते हैं। तो मित्रों कम से कम तीन साल तक अगर से आप अगर से मोहर भी आ गया तो आप ये मोहर को तोड़ लीजिएगा। तो यहाँ प्रोसेस आपको तीन साल तक इसका केयर करने का है, तो तीन साल के बाद में आपको यहाँ फ्रूटिंग आपका शुरू हो जाएगा तीन साल के बाद में। तो दूसरी चीज़, और आपका एक और क्वेश्चन था टेम्परेचर का भी मैंने आंसर दे दिया हूँ, पच्चीस से तीस डिग्री से रेनी सीजन स्टार्ट हो गया कंसिडर करो, तो तब से आपका विंटर सीजन स्टार्ट होने के पहले आप ये grafting कर सकते हैं। तो इन पेड़ों में इस ऐसी प्रकार की ब्रांचेस जो रहती है इसमें आप वी grafting और bark Grafting भी कर सकते हैं। समझो यहाँ की अगर से ब्रांचेस जो है आपकी अगर से अंगूठे जैसी मोटी है, कंसिडर करो यहाँ ब्रांच है मित्रों, यहाँ ब्रांच, तो इस ब्रांच की छाल जैसे मोटी है तो इस पे आप bark grafting कर सकते हैं। तो अंगूठे से मोटी जैसी ब्रांचेस रही और हार्ड हो गई है इसकी बार्क समझो कंसिडर, तो इन पे आप bark grafting कर सकते हैं। तो bark grafting का भी मैं वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूं। तो इस प्रकार। और दूसरा सवाल, किसी ने सवाल किया कि mango का जो scion सिलेक्शन है तो इसे फ्लावरिंग, तो फ्लावरिंग डिपेंड करता है आपने किस आम से scion लाई है। अगर जो जिस ब्रांच का फ्लावरिंग ब्रांच का लास्ट ईयर जो फ्लावरिंग अगर से हुआ है, ऐसे ब्रांच का अगर से scion लाते हैं तो आपको इस वर्ष जैसी करोगे तो नेक्स्ट सीजन जो आएगा छह महीने बाद या साल भर बाद में, उसी समय उसको फ्लावरिंग, क्योंकि उस, उस ब्रांच को ऑलरेडी फ्लावरिंग आ चुका था, इसलिए उसके जेनेटिकल कैरेक्टर आपको फ्लावरिंग के होंगे। अगर से कोई ब्रांच नहीं हो उस पेड़ की कंसिडर करो और उसको फ्रूटिंग और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग नहीं आया है, तो ऐसे फलने वाले पेड़ से अगर scion लाते हैं तो आपको तीन साल के अंदर ऑलरेडी फ्लावरिंग आएगा, सेम ईयर में नहीं आएगा। तो अभी हम इस पे bark grafting और we grafting कर सकते हैं। इस प्रकार ऐसे बड़े पौधे जो है यूजलेस पौधे आपके यहाँ हैं और गुठली से क्वालिटी चेंज हो गई है। हम बहुत सारे जगह देखते हैं कि एक नामी आम लाते हैं हम एकदम और बोलते यार ये मैंने एक किलो वाला आम लाया इसकी गुठली लगाने। तो मित्रों मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर जी इस प्रकार नामी आम मार्केट से लेके भी आते हैं और गुठली लगाते हैं मित्रों, तो आपको पांच सात साल आठ साल वेट करना पड़ता है। उसके बाद में आपको फ्रूटिंग जो आम आपने लाया है सिलेक्टेड बाजार से वो आम मिलेगा, इसकी गारंटी नब्बे परसेंट नहीं है। आप अगर सौ गुठलियां लगाते हो तो एक खाद आम ओरिजिनल क्वालिटी का उतर सकता है, अदरवाइज जो हाइब्रिड आम वो ऑलरेडी उसकी क्वालिटी कहीं ना कहीं चेंज हो जाएगी। एक तो फ्रूट छोटा आएगा या तो टेस्ट बदल जाएगी इस प्रकार, क्योंकि इसका भुक्तभोगी मैं हूं, आपको इसके पहले की वीडियो में मैं बता चुका हूं। तो इस प्रकार आप अगर से उसके पहले, तो इस प्रकार ऐसे अगर से आम आपके देसी आम हो या कोई हो और क्वालिटी खराब है तो मित्रों आप जनवरी महीने में मैं बता चुका हूं इसको कट कर दीजिएगा चार फीट पे पांच फीट हाइट के ऊपर से, और आप ऐसे ब्रांचेस आने दीजिएगा और उस ब्रांचेस पे we graft और बार्क ग्राफ्ट करके आप विविध प्रकार की वेरायटी तीन चार साल के बाद में ले सकते हैं। और चार साल पांच साल या दस साल के बाद में ब्रांचेस जब बड़ी होगी मित्रों तो आप जज नहीं कर सकते कि यह grafting इस पेड़ की है करके, आपको ये लगेगा यह ओरिजिनल पेड़ की ही ब्रांचेस है करके। तो इस प्रकार आप एक पेड़ पे विविध प्रकार के आम ले सकते हैं। और इसके पहले की वीडियो में मैंने नागपुरी जी हमारे गार्डनर जो ऑथराइज है उनके पास में सौ से डेढ़ सौ प्रकार की mango की वेराइटीज है ऑलरेडी, और वो बाहर से भी मंगवाते हैं। तो उनका नंबर मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके पहले के बार grafting के वीडियो में वीडियो के इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका नंबर डाल चुका हूं। और इसी एक स्पेशल बात बताना चाहता हूं मित्रों, जब बार्क ग्राफ्ट ये बार्क या we graft करने के बाद में जो कोली पत्ती आती है तो उस पर लाल वाला कीड़ा आता है और उसमें छेद छेद करता है या तो धब्बे धब्बे निर्माण हो जाते हैं। तो इसलिए आप इस पे क्या करने का, तो नीम आप ऑर्गेनिक की बात करते हैं ऑर्गेनिक खेती की, तो इस पे आप नीम निम्बोनी जो है नीम ट्री की वो जमा करिएगा, सीताफल का पत्ता, गोमूत्र, इनका तीनों का कॉम्बिनेशन मिक्स करके आप इसको हफ्ता और पंद्रह दिन मड़के में रखिएगा और उसके बाद में उसे उबाल लीजिएगा। तो आपको जो जूस मिलेगा उसको छान लीजिएगा, उस जूस को आप स्प्रे कर सकते हैं पंप से। या अगर जो उतना नहीं करना है, आपके पास समय नहीं है, तो मार्केट में मोनोक्रोटोफास मिलता है मित्रों। आप मोनोक्रोटोफास जैसे पंद्रह लीटर में आप पचासी एम एल डालने का, एक ढक्कन समझो पंद्रह एम एल, उस प्रकार आप छोटा पेड़ होगा तो उसमें एक दो बूंद जैसे आप समझो एक कप लेते हैं पानी, पानी लेते एक कप कंसिडर करो, उसमें दो चार पांच बूंद मोनोक्रोटोफास की डालिए और उस पर स्प्रे कीजिएगा। तो पत्ता क्या होता है, मोनोक्रोटोफास अंतर प्रवाही है, वो खींच लेता है, ऑब्जर्व कर लेता है। अगर से छह सात दिन तक भी वहां पर अगर से कोई कीटक आता है तो वो जैसे जूस खींचेगा वो मर जाएगा। तो इस प्रकार, क्योंकि यहाँ भी क्वेश्चन मुझे पूछा गया था, तो इस प्रकार उसे केयर लेने की है मित्रों। तो अब यहाँ देखिएगा, इस पे साइड कट मारे इन्होंने चाकू से, और इसे साइड grafting कहते हैं। टॉप में नहीं किया इन्होंने, या वी grafting नहीं है। तो देखिएगा साइड से चाकू डाल के इन्होंने किया है। अब इसको बांधने का भी मैं बता चुका हूं, नीचे से ले जाके, और यहाँ 2.5 mm का मैं जो बता चुका हूं पॉलीथीन है। और यहाँ पॉलीथीन हाउस जो रहते हैं जहाँ पर विविध प्रकार की पॉलीथीन्स मिलती है, आ, वहाँ पर आपको यहाँ 2.5 mm का मैं बता चुका हूँ, वो, वो पॉलीथीन की स्ट्रिप कैसे बनाने का वो भी मैं आपको बताऊंगा, उसके भी वीडियो डालने वाला हूँ। तो मित्रों इस प्रकार इसे टाइटली, एकदम टाइटली, टेप से टाइट टाइटनेस नहीं आता मित्रों, इसलिए पॉलीथीन देखो धागा बना इसका, आप इलास्टिसिटी है इसमें, तो इसको दो तीन राउंड मारने के बाद में आपको आ, उसके इंसर्ट करके आ, टेंशन में खींच लेने का है। तो देखो मित्रों इस प्रकार इसका धागा बनता है इस पॉलीथीन का। तो बांधते पूरा लपेटने के बाद में जब इसको अपन बांधते हैं तो उसका धागा लंबा खींच लेने का स्ट्रेच, और उसके बाद में गांठ मार देने की। देखिएगा गांठ इस प्रकार, इस प्रकार गांठ मारने का। अभी इसे आपको टोपी पहनाने का मित्रों, क्योंकि इसके जॉइंट में आ, आपका पानी जा सकता है, तो इसको जैसे हमने उधर टोपी पहना है उल्टा, क्योंकि इसके जंक्शन में जहां पर अब ये बांधा हुआ है झिल्ली, तो वहां पर पानी नहीं जाना चाहिए। मोटी अगर से हार्ड वुड है कंसिडर उंगली के जैसे, तो हार्ड पोर्शन लेके छाल के साथ में उसे चीरा मारकर अपन बांध सकते हैं। हार्ड पोर्शन जो कहते हैं हड्डी, उसी को लेके ब्लेड चला के। और यहाँ पहले ही बता चुका हूँ कि ऐसे पोर्शन, ऐसे लकड़ियों पे आपको मोटी झिल्ली जो है 2.5 mm की, उसी का इस्तेमाल करना है। उसमें टाइटनेस चाहिए, एयर नहीं चाहिए।
अगर से ये रही तो सक्सेस नहीं होगी, इसलिए आपको टाइटली बांधना है। इतना चिपक जाना चाहिए दोनों को इन साइड एकदम हड्डी दोनों पोर्शन को। और इस प्रकार यहाँ एक कलम हो गई।